पिछले वीडियो में दोस्तों हम इंग्लिश का यूनिट वन डिस्कस कर चुके हैं, जिसका नाम था लिसनिंग एंड स्पीकिंग। और एल एस आर डब्ल्यू के क्रम में हम दोस्तों लिसनिंग और स्पीकिंग पर बात कर चुके हैं, जो कि आपने अगर वो वीडियो नहीं देखा है तो आप प्लेलिस्ट ऑप्शन पर जाकर के वहाँ से देख पाएंगे। इस वीडियो में दोस्तों हम बात करेंगे रीडिंग कॉम्प्रहेंशन, यानी कि पढ़ने को समझना, रीडिंग के बारे में सारी जानकारियाँ हम लेने वाले हैं। तो वीडियो आपको पूरा देखना है और हमारे चैनल Lokme Studies पर अगर आप पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना है। तो अब बात करते हैं दोस्तों, हमारा पहला इंपॉर्टेंट टॉपिक है मीनिंग ऑफ रीडिंग कॉम्प्रहेंशन, यानी कि पढ़कर समझने का अर्थ क्या है। तो reading is a complex synonym, यानी कि रीडिंग जो है एक जटिल घटना है, that embraces, जो कि एम्ब्रेसेस करती है, आलिंगन करती है, a wide variety of mental process, एक मेंटल प्रोसेस की वाइड वेराइटी की मतलब व्यापक सत्यता को, प्रोसेस को एम्ब्रेसेस करती है, आलिंगन करती है, स्किल्स और स्ट्रेटजीज को भी आलिंगन करती है, कौशल और रणनीतियों को भी। The word reading implies, the word reading implies का मतलब होता है तात्पर्य, रीडिंग विथ कॉम्प्रहेंशन यानी कि पढ़ना समझने के साथ में। तो इस तरह से दोस्तों आपको इसका हिंदी अनुवाद करने की कोशिश करनी है और फिर भी किसी वर्ड की मीनिंग आपको समझ में नहीं आती है तो आप उसका गूगल से हिंदी ट्रांसलेट कर लेंगे। अगला इंपॉर्टेंट टॉपिक है दोस्तों हमारा एम्स ऑफ टीचिंग रीडिंग, यानी कि उद्देश्य क्या है टीचिंग रीडिंग के। पहला है to give practice of loud reading and silent reading, तो साइलेंट रीडिंग और लाउड रीडिंग की प्रैक्टिस यहाँ पर। और दूसरा है to understand English properly, English को ठीक तरीके से समझने के लिए प्रॉपरली। और आगे देखिए यहाँ पर इनहेंस देयर वोकेबुलरी, तो वोकेबुलरी को ठीक तरीके से समझने के लिए। To read English with accuracy, accuracy यानी कि ठीक तरीके से शुद्धता के साथ में। अगला है to read with correct pronunciation, stress and intonation, यानी कि तनाव और इरादे के साथ में बिल्कुल ठीक तरीके से करेक्ट प्रोनाउंसिएशन, करेक्ट उच्चारण के साथ में पढ़ना हमें सिखाता है, ये उद्देश्य इसका है। अगला है to develop the habit of reading for pleasure. For pleasure का मतलब होता है आनंद के साथ में, तो डेवलप करना हैबिट रीडिंग फॉर प्लेजर यानी कि आनंद के साथ में रीडिंग को पढ़ने को डेवलप करना, इसकी हैबिट को बता-, बताता है। इस तरह से दोस्तों आपको इसका हिंदी अनुवाद करना है। आगे बात करते हैं, अगला इंपॉर्टेंट टॉपिक है हमारा इंटेंसिव रीडिंग। इंटेंसिव रीडिंग का मतलब होता है गहन अध्ययन क्या होता है, ये भी दोस्तों परीक्षा में कई बार आया हुआ है, तो आपको इसके ऊपर थोड़ा ज़्यादा ध्यान देना है। इसमें आपको देखना है intensive reading means, intensive reading यानी कि गहन अध्ययन का मतलब होता है मिनट एंड डिटेल्ड, यानी कि ठीक तरीके से डिटेल्ड यानी कि पूरी जानकारी के साथ में। Study of the prescribe, prescribe का मतलब होता है नियत, प्रोस टेक्स्ट यानी कि गद्य पाठ का ठीक तरीके से डिटेल्ड अध्ययन करना इंटेंसिव रीडिंग कहलाता है। It concentrates upon language information and, and the grasping of the sense. Grasping का मतलब होता है पकड़ने में, तो पकड़ने में यह सहायता होती है इंफॉर्मेशन लैंग्वेज की, और ग्रेस्पिंग यहाँ पर रहता है।
इसमें आगे है दोस्तों intensive reading is also called detailed reading. Intensive reading को यानी कि गहन अध्ययन को डिटेल्ड रीडिंग भी बुलाते हैं, यानी कि विस्तार से पढ़ना। इंटेंसिव रीडिंग कॉन्सेंट्रेट्स अपॉन, क्या इंटेंसिव रीडिंग जो गहन अध्ययन है वो किस किस पर कॉन्सेंट्रेट करता है, तो वो तीन पॉइंट्स यहाँ पर नीचे दिए हुए हैं। पहला पॉइंट है study of sentences structures including grammar, word और ऑर्डर में आपको पढ़ना सिखाता है। यहाँ पर तीन पॉइंट्स आपको ध्यान रखना है। सेकंड है ग्रेस्पिंग ऑफ द सेंस, यानी कि ग्रेस्पिंग का मतलब होता है सेंस को पकड़ने में, उसका अर्थ पकड़ने में आपकी सहायता करता है। और तीसरा है गेटिंग इन्फॉर्मेशन, इन्फॉर्मेशन लेने में। तो ये तीन पॉइंट्स आपको याद रखने हैं, इसी के साथ में ऐड करने हैं। आगे दोस्तों बात करते हैं, अगला इंपॉर्टेंट टॉपिक है हमारा प्रोसीड्यूर ऑफ इंटेंसिव रीडिंग। तो इंटेंसिव रीडिंग गहन अध्ययन का प्रोसीड्यूर यानी कि प्रक्रिया क्या है। तो पहला है इसमें इंट्रोडक्शन यानी कि इसका परिचय। परिचय में आपको यहाँ पर ऐड करना है the teacher explains the social, cultural और scientific background of the lesson. जो टीचर है वो एक्सप्लेन करता है, डिटेल में समझाता है सोशल, सामाजिक और सांस्कृतिक और वैज्ञानिक बैकग्राउंड यानी कि इतिहास की बात हो रही है यहाँ पर, तो वो लेसन का इतिहास हमें समझाता है। फर्स्ट यहाँ पर बात हो चुकी है, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है यहाँ पर he asks some introduction questions based on the previous knowledge of students. तो स्टूडेंट्स के प्रीवियस नॉलेज को ध्यान में रखते हुए कुछ क्वेश्चंस जो है वो टीचर के द्वारा पूछे जाते हैं और फिर उसके आधार पर पाठ को शुरू किया जाता है। He asks some revision questions and the number of questions should not be less than 3 and more than 4। तो दो चार प्रश्न जो है टीचर के द्वारा फर्स्ट इंट्रोडक्शन में आपके द्वारा पूछे जाते हैं और थोड़ी सी डिटेल में बैकग्राउंड में इतिहास के बारे में बताते हुए उस लेसन को स्टार्ट करवाया जाता है। इस तरह से फर्स्ट पॉइंट आपको ऐड करना है। सेकंड है प्रेजेंटेशन। प्रेजेंटेशन में आपको ऐड करना है फर्स्ट पॉइंट मॉडल रीडिंग। तो the teacher reads the passage, तो टीचर पैसेज को पढ़ते हैं विथ करेक्ट प्रोनाउंसिएशन, ठीक सटीक उच्चारण के साथ में, stress, introduction, rhyme and pause, यानी कि लयबद्धता देखते हुए इंट्रोडक्शन उसका ठीक तरीके से आपको बताते हुए टीचर पैसेज को पढ़ता है। During first model reading the books of students are closed. First में बुक्स जो होती है स्टूडेंट्स की वो बंद रहती है, वो टीचर ही सब कुछ बताता है। During second model reading the books of students are opened. तो स्टूडेंट्स फिर सेकंड राउंड में यहाँ पर स्टूडेंट्स बुक को ओपन कर लेते हैं। इस तरह से आपको इसका हिंदी अनुवाद करना है। और सेकंड देखिए यहाँ पर लाउड रीडिंग, पहला मॉडल रीडिंग वहाँ पर हो गया, अब सेकंड है यहाँ पर लाउड रीडिंग। तो लाउड रीडिंग में देखिए the teacher ask pupils to read the same passage, a bright pupils first and then a few others. तो सबसे पहले टीचर खुद उदाहरण से सटीक अर्थ बताते हुए पूरा डिटेल में लयबद्धता उसको किस तरह से पढ़ना है सारा कुछ बताते हुए स्टूडेंट्स को समझा देती है और then उसके बाद में बच्चों से कहती है कि तुम खुद सेम रिपीट यहाँ पर करो। तो सबसे पहले वो ब्राइट यानी कि होशियार बच्चों से करवाती है और फिर बाद में जो कम होशियार है उसके बाद में उनसे करवाती है। तो इस तरह से पाठ का जो रिवीजन है वो बच्चे करते हैं।
थर्ड है एक्सप्लेनेशन, तो न्यू वर्ड्स, फ्रेजेस, सेंटेंसेज और patterns, grammatical points are explained, जो कि टीचर के द्वारा एक्सप्लेन किए गए हैं सारे कुछ वर्ड्स। चौथा पॉइंट है रिकेपिटुलेशंस, तो इसमें आपको दोस्तों फर्स्ट पॉइंट ऐड करना है the teacher asks questions and the students answer them. तो टीचर जो है स्टूडेंट्स से क्वेश्चन पूछती है जो पार्ट अभी पढ़ाया गया है उसके अकॉर्डिंग, और स्टूडेंट्स जो है उसका आंसर देते हैं। सेकंड है the teacher writes incomplete sentences on the black board and the pupils fill in the blanks. तो आपको ब्लैंक्स फिल करवाना भी टीचर सिखाता है। आगे देखिए नेक्स्ट है the teacher translate difficult sentences into their mother tongue. तो मातृभाषा में सेंटेंसेस को यहाँ पर अर्थ बताते हुए टीचर समझाते हैं। अगला है the students give the summary of the passage. तो स्टूडेंट जो है वो समरी देते हैं पैसेज की, तो यहाँ पर इस तरह से आपको समझना है। अगला है they give synonym and antonyms देते हैं of the words and phrases read. तो फ्रेसेस रीड वगैरह भी जो टीचर है वो बच्चों को सिखाता है और सिनोनिम और एंटोनिम भी सिखाता है। तो इस तरह से आपको करना है। आगे बढ़ते हैं। अगला है एक्सटेंसिव रीडिंग। एक्सटेंसिव रीडिंग का हिंदी अर्थ होता है व्यापक, पूरे विस्तृत रूप से पढ़ना। तो extensive reading is also called rapid reading and independent silent reading which is done quickly with understanding the subject matter, जो कि आसानी से आप अंडरस्टैंड कर पाओगे, आसानी से समझ पाओगे क्विकली सारे सब्जेक्ट मैटर को साइलेंट रीडिंग के अंतर्गत ये आता है। आगे दोस्तों बात करते हैं, आगे बढ़ते हैं। इसमें है प्रोसीड्यूर ऑफ एक्सटेंसिव रीडिंग। तो एक्सटेंसिव रीडिंग की प्रक्रिया क्या है? तो पहला है इसमें इंट्रोडक्टरी टॉक, स्टेप वन है इसका। इंट्रोडक्टरी टॉक का मतलब होता है परिचयात्मक बातें। तो deal with special difficulties in language. तो सबसे पहले आपको डील करनी पड़ेगी, समझना पड़ेगा डिफ़िकल्टीज़ को, उसकी कठिनाइयों को ऑफ लैंग्वेज में जो कठिनाइयाँ आपको आ रही है उनको सबसे पहले डील करना होगा, उनको दूर करना होगा। सेकंड है give some hints the points of the story. तो सम पॉइंट्स जो है जो आपको क्लियर नहीं हो पा रहे हैं तो उनको समझना होगा। आगे दोस्तों बढ़ते हैं, अगला हमारा पॉइंट है सेकंड यहाँ पर silent reading by the students. तो स्टेप सेकंड है ये, when the students read the teacher observes them and check them if they move their lips, यानी कि वो लिप्स को हिला हिला कर पढ़ रहे हैं या नहीं पढ़ रहे हैं, टीचर हमेशा चेक करते रहते हैं। आगे दोस्तों बात करते हैं थर्ड पॉइंट की। थर्ड पॉइंट में questions by the teacher, step three है ये। तो when the pupils finished reading the teacher asks them a few questions on silent और important to know they have understand the matter, यानी कि जो अभी उन्होंने पढ़ा है, जो उन्होंने समझा है, उसके अकॉर्डिंग टीचर जो है उनको कुछ क्वेश्चंस जो है वो पूछती है, तो वो इसमें आता है स्टेप थ्री में।
आगे चौथा स्टेप है रिकेपिटेशन। रिकेपिटेशन में देखिए आप इसका रिपीट से आंसर यहाँ पर ले सकते हो कि पूरा कंप्लीट सारा कुछ पार्ट हो जाने के बाद में टीचर जो है वो रिपीट करती है सारा कुछ। When the pupils finish reading, जब प्यूपिल जो है वो रीडिंग को फिनिश कर लेते हैं, पढ़ाई को ख़त्म कर देते हैं, the teacher test their comprehension, यानी कि उनकी समझने का टीचर टेस्ट लेते हैं कि उन्होंने कितना पार्ट को समझ लिया है। इस तरह से आपको इसका हिंदी अनुवाद करने की कोशिश करनी है और जहाँ जहाँ पर आपको कोई प्रॉब्लम आए तो आपको गूगल से उसका हिंदी अर्थ देख लेना है और अपना मैटर क्लियर कर लेना है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, अगला इंपॉर्टेंट टॉपिक है स्कैनिंग। स्कैनिंग का मतलब होता है अवलोकन करना। तो scanning is a reading technique to locate quickly specific information. Specific information यानी कि महत्वपूर्ण बातों को, महत्वपूर्ण जानकारी को क्विकली यानी कि जल्दी से लोकेट करने के लिए स्कैन करना जरूरी होता है। By selectively digging cut information out of books, यानी कि बुक्स में से जो मेन मेन जो इम्पोर्टेंट बिंदु हैं उनको जब हम मार्क कर लेते हैं तो वो स्कैनिंग के अंतर्गत आता है। आगे बात करते हैं दोस्तों साइलेंट रीडिंग यानी कि मन में पढ़ना क्या होता है। Silent reading means something without producing sound audible to others, यानी कि किसी और को सुनने में ना आए इस तरह से मन में पढ़ना। The learners read everything quietly without moving his lips, यानी कि बिना अपने होठों को हिलाए हुए मन में अपना जो लर्नर है वो अपना एवरीथिंग सब कुछ अपना पढ़ लेता है। तो ये साइलेंट रीडिंग के अंतर्गत आता है। इन द रीडिंग यानी कि साइलेंट पढ़ाई में mind concentrates on the subject matter, हमारा जो माइंड है वो पूरा तरह से कॉन्सेंट्रेट रहता है सब्जेक्ट के मैटर पर। It develops love for reading and give pleasant feelings, हमारी अच्छी फीलिंग्स उसमें आती है और जो पढ़ना होता है उसके प्रति हमारा प्यार बढ़ता है, पढ़ना हमें अच्छा लगने लगता है जब हम साइलेंट रीडिंग करते हैं। तो आपको भी साइलेंट रीडिंग के ऊपर जोर देना है। अगला इंपॉर्टेंट टॉपिक है नैरेटिव पैसेज, यानी कि कथात्मक जो पैसेज होते हैं उनके बारे में आप बात करेंगे। तो a narrative passage is related, एक नैरेटिव पैसेज जो एक कथात्मक पैसेज होता है वो रिलेटेड होता है टू द नरेशन, यानी कि वर्णन ऑफ ए इवेंट, इवेंट का वर्णन होता है, is called a narrative passage, जो कि बुलाया जाता है कथात्मक वर्णन के रूप में। Narration is the telling of a story, जो वर्णन होता है वो एक स्टोरी बताता है। बेसिक पर्पज, उसका जो सही उद्देश्य होता है of a narrative is to entertain and hold the readers, यानी कि इंटरटेन और होल्ड यानी कि पकड़ रखता है रीडर्स को, उनके पढ़ने वाले को। इस तरह से दोस्तों आपको इसका हिंदी अनुवाद करना है। आगे बढ़ते हैं आर्गुमेंटेटिव पैसेज, तो इसका अर्थ होता है दोस्तों विवादपूर्ण पैसेज। तो a passage related to argument, यानी कि जो विवादों से घिरा हुआ रहता है, इज कॉल्ड आर्गुमेंटेटिव पैसेज, यानी कि विवादित passage. An argumentative passage is based on the evaluation, यानी कि मूल्यांकन के आधार पर यह बेस्ट रहता है। इस तरह से आपको इसका हिंदी अनुवाद करना है और ये पॉइंट्स आपको ध्यान रखने हैं, एक दो नंबर के पूछे जा सकते हैं।
अगला इंपॉर्टेंट टॉपिक है एक्सपोजिटरी पैसेज, यानी कि आपके व्याख्यात्मक पैसेज के बारे में अब बात करने वाले हैं। तो a passage exposing the story is called exposing passage, जो कि स्टोरी को एक्सपोज करता है, स्टोरी के बारे में जानकारी देता है, उसके रहस्य खोलता है, तो वो एक्सपोजिटरी पैसेज कहलाता है। It may include elements of narration, यानी कि जो वर्णन रहता है एलिमेंट्स का, डिस्क्रिप्शन एंड आर्गुमेंटेशन, जो कि एक डिस्क्रिप्शन यानी कि पूरा वर्णन होता है, और आर्गुमेंटेशन यानी कि विवादित रहता है। Its primary goal is to deliver information about an issue, subject, method और आइडिया के बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन देना उसका उद्देश्य होता है। अगला और आखिरी इंपॉर्टेंट टॉपिक है दोस्तों इस यूनिट का स्कीमिंग। स्कीमिंग का अर्थ दोस्तों हम यहाँ पर फास्टेस्ट स्टडी से ले सकते हैं कि कम समय में रिवीजन किस प्रकार से किया जाए, तो उसके बारे में बात करते हैं। तो skimming is a reading but at once fastest speed के रूप में। It is used of obtaining more important information out of a lot of material, यानी कि कंप्लीट मटेरियल में से कुछ इंपॉर्टेंट जो इन्फॉर्मेशन होती है उसको जल्दी से फास्टेस्ट स्पीड में याद कर लेना, ये स्कीमिंग के अंतर्गत आता है। तो इस तरह से दोस्तों आपको हिंदी ट्रांसलेट करते हुए सारे पॉइंट्स को, सारे टॉपिक्स को ठीक तरीके से समझ लेना है। आई होप आपके सारे डाउट्स इस वीडियो में क्लियर हो गए होंगे। फिर भी किसी वर्ड की मीनिंग अगर बताना मैं भूल गया हूँ तो आप उसका गूगल से ट्रांसलेट करके समझ लेंगे और अपनी परीक्षा की तैयारियों को बेहतर बनाएंगे। और दोस्तों आपको ज़्यादा कोशिश करनी है इस इंग्लिश को इंग्लिश में ही समझने की, जिससे आपको कम डिफ़िकल्टीज़ का सामना करना पड़े, बार-बार आपको हिंदी अर्थ ना समझना पड़े। और इसके दोस्तों काफ़ी सारे जो टॉपिक्स हैं वो आपको हिंदी में भी देखने को मिल जाएंगे, तो इससे ज़्यादा आपको डिफ़िकल्टीज़ का सामना नहीं करना पड़ेगा। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, जल्दी मिलेंगे एक नए यूनिट के साथ। तब तक आप अपनी परीक्षा की तैयारियों के लिए प्लेलिस्ट में जाकर के इसके सारे जो बाकी के वीडियोज़ हैं वो आप देखें और अपनी परीक्षा की तैयारियों को ठीक करें। जल्दी मिलते हैं एक नए वीडियो में नए यूनिट के साथ। Thank you.